ले जनाब, अब आपको मैं कुछ मॉडल्स के नाम बताने वाला हूँ जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल को अपने ऊपर होस्ट करके रखे हुए हैं। कुछ इसमें से फ्री टाइप्स हैं, कुछ में आपको पे करना पड़ता है। And then we are going to learn कि ये कितने किस्म के मॉडल्स हमारे पास मौजूद हैं and how we can enhance our productivity या प्रोड्यूसिबिलिटी या अपनी एफिशिएंट ai के यूज़ को। ai नहीं यार, कुछ भी जो भी आप काम कर रहे हैं, आप सारा कुछ prompt engineering के थ्रू आज के दौर में कर सकते हैं। कैसे, अभी हम देखने वाले हैं। पहले तो कुछ मॉडल्स के नाम मैं आपको बताऊंगा और उनको हम समझेंगे, और जो फ्री में आप यूज़ कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। And there are some other things जो इंशाल्लाह हम भी हम देखने वाले हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। ये रही जी मेरी स्क्रीन। सबसे पहला तो आपको पता है chat G P T. Chat G P T पहला मॉडल है, इसको आप ओपन कर सकते हैं, इस पर लॉगिन कर सकते हैं। सेकंड वन इज़ एक्चुअली, मैं यहाँ पे इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ एक ही दफ़ा। Second one is actually Poe dot com, ये पोई डॉट कॉम है। Third one is actually Perplexity, Perplexity A I, ठीक है, यहाँ पे पोई डॉट कॉम था। Number fourth is Bard, Google का, ये बार्ड ai है, इसको हम ऑन कर लेते हैं, जिसको आजकल जेमिनाई बोलते हैं क्योंकि रिसेंट नाम है इसका। And then we have another one called Gemini, Perplexity, Bard, and then Bing AI. Bing AI है हमारे पास, और इसके अलावा हमारे पास एक एक्सटेंशन है गूगल क्रोम की जो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, हारपा ai, ये एक्सटेंशन होगी। इसके अलावा आपके पास कौन-कौन से मॉडल हैं, चलें अब हम देखते हैं आहिस्ता आहिस्ता कि कौन-कौन सा मॉडल हमारे पास कैसे यूज़ होता है। ओके, ये है जी हमारे पास चैट जीपीटी का इंटरफेस। ऑब्वियसली, ये मैंने परचेज़ किया हुआ है प्लस वर्जन। अगर आपको भी प्लस वर्जन चाहिए तो आप हमारे साथ राब्ता कर सकते हैं and you can email us at info at codanics dot com. Info at codanics dot com पे आप हमें ईमेल करेंगे and then we can provide you ChatGPT plus account with a nominal price. वैसे जो इसकी प्राइस है वो तकरीबन बाईस डॉलर पर मंथ होती है, बाईस से चौबीस dollar per month plus version की, जिसमें जी पी टी फोर आप यूज़ कर सकते हैं, वरना आपको जी पी टी थ्री यूज़ करना पड़ता है। जी पी टी फोर में डाली भी है जो आपको इमेजेस भी बना के दे सकती है। सो अगर आप हमें ईमेल करते हैं info at codanics dot com, we can provide you ChatGPT plus account with nominal price of around I think eighteen hundred या टू थाउजेंड के करीब पर मंथ, ठीक है। फिर आपके पास पोई डॉट कॉम है, मैं इसके अंदर भी साइन इन कर लेता हूँ पहले क्योंकि I have an account for Poe dot com as well. तो पोई डॉट कॉम पे पहले मैं साइन इन कर लूँ। मैं अपने ईमेल्स वगैरह शेयर नहीं करना चाहता, इस वजह से मुझे साइन करने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होगा।
तीसरा आपके पास परप्लेक्सिटी है। परप्लेक्सिटी के अंदर आपको साइन इन करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप करना चाहते हैं गो फॉर इट, अगर नहीं करना चाहते तो इट विल वर्क, और इसकी ऐप भी मौजूद है, ठीक है। देन गूगल का जेमिनाई है, मैंने इसमें साइन इन किया हुआ है, सो इस वजह से जेमिनाई जो है बार्ड की एडवांस टाइप है which has been release recently, you can use that one and write your prompt here. Bing AI है आपके पास, आप सर्च द वेब भी कर सकते हैं या आस्क को पायलट, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, you can ask many thing and write your, uh, prompt here. फिर हारपा ai है जिसकी आपने क्रोम एक्सटेंशन करनी है, which I have already done here. ये मैंने एक्सटेंशन की हुई है अपने राइट साइड पे, आप इस एक्सटेंशन को क्रोम में ऐड करें and then you can ask and chat with the web pages. तो ये कुछ मेरे पास बेसिकली, अ, चीज़ें हैं जिसकी बेस पे हम सारा कुछ साइन इन कर रहे हैं, देख रहे हैं इन चीज़ों को। सो, आपने भी कोई एक इसमें से यूज़ कर लेना है, और अगर आप पैसे नहीं पे करना चाहते हैं and you don't want to use ChatGPT, go for Google Bard या आप परप्लेक्सिटी को यूज़ कर सकते हैं and you can create your prompts from there, ठीक है। अब जो पोई डॉट कॉम है बेसिकली, अगर आप चेक करें, ये पोई डॉट कॉम में आपके पास क्लाउड इंस्टेंट भी मौजूद है, cloud Anthropic, cloud A I. Cloud AI जो है ये भी एक मॉडल है basically which is one of the best models I would say, क्योंकि ये चीप भी है थोड़ा सा और इसकी जो पावर है वो बहुत ज़्यादा है। तो मैं क्लाउड को भी यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। हमारे पास अब काफ़ी मॉडल्स यहाँ पे ओपन हो गए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं पोई डॉट कॉम एक वेब ऐप है where you can actually do anything with a lot of prompts. ये आपके पास जनाबे वाला सारे के सारे chat G P T four, play ground है, क्लाउड इंस्टेंट है, डाली है, स्टेबल डिफ्यूजन यहाँ पे मौजूद है, आप यहीं से यूज़ कर सकते हैं। मिस्टर मीडियम है, लेमा टू है, लेमा टू मॉडल है फेसबुक का, क्लाउड है, आपके पास सारे के सारे मॉडल पोई डॉट कॉम के अंदर ही मौजूद है। परप्लेक्सिटी के अंदर भी जब आप थ्रेड को यूज़ करते हैं, you can actually use your specific, uh, kind of prompt here. Gemini के अंदर भी, को पायलट के अंदर भी, क्लाउड एंथ्रोपिक के अंदर आपको, uh, यहाँ पे ऐड करना पड़ता है अपना email and then you can use. तो मैं ज़्यादातर पोई और चैट जी पी टी यूज़ करता हूँ बिकॉज आई कैन सी कि हमारे पास यहाँ पे अच्छी पावर मौजूद है। सो फॉर नाउ अगर मैं यहाँ पे डाली के ऊपर क्लिक करूँ, hopefully I can utilize the power of DALL-E. अगर ये मेरे से पैसे ना मांगे, इट्स आस्किंग मनी, सो मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे चैट जी पी टी मौजूद है and I can write a context. For example, create an image of a person having beard, ठीक है। ये जनाब मैंने एक छोटा सा प्रॉम्प्ट लिखा और इसने क्या करना है, एक इमेज जनरेट करनी यूजिंग डाली। और अक्सर औकात मेरे साथ ये भी मसला हो जाता है जब मैं चैट जी पी टी को यूज़ करने वाला हूँ तो ये कहता है जी आपके सिस्टम में ये चल नहीं पाता because of the Google cookies, तो आई नो कि ये मेरे साथ प्रॉब्लम होती है, ठीक है। सो इसका मेरे पास अल्टरनेट मौजूद है, just give me one second, और इस अल्टरनेट को मैं यहाँ पे आपके सामने लेके आता हूँ। Hopefully it will work fine because we have to use ChatGPT and ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास इस वक्त जो है ये वाला मॉडल यहाँ पे चलेगा। मैं यहीं पे वो पुरानी जो हमारी इनपुट है वो लिखता हूँ, create an image of person having beard. और इमेज एनालिसिस का मैं इस वजह से आपको बता रहा हूँ because it can give you a nice, uh, I would say output on hand. और अगर ये काम करता है then it will be working fine. तो ये मेरे पास यहाँ पे चैट जीपीटी चल रहा है, इट्स क्रिएटिंग एन इमेज, और ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि ये ब्राउज़र डिफरेंट है। यहाँ पे चेक कीजिएगा, इसने मुझे इमेज दी है and it will appear in a second क्योंकि मेरे पास इंटरनेट थोड़ा सा मसला कर रहा है। ठीक है, ये बियर्ड पर्सन की आ गई। ठीक है, अब ये मैंने एक सिंपल सा प्रॉम्प्ट लिखा था, create an image of a person having beard. मैं इसके साथ ही लिखता हूँ, this person should be from Pakistan and coding online via Zoom class, wearing a cap on head and a t-shirt of Pakistani cricket team. ठीक है, this image should have a portrait look, look hyper realistic style. अब मैंने इतनी इन्फॉर्मेशन इसे दे दी है, मेरी एक दो बीच में गलतियां भी हुई हैं और चैट जीपीटी की या डिफरेंट LLMs की यही एक खासियत है कि गलतियों को खुद ब खुद ये सुधार लेते हैं। ठीक है, एंड लेट्स सी हमारे पास ये क्या क्रिएट करके देता है। And this is how you can actually use a different kind of prompt जिसके अंदर प्रिसीजन भी है, क्लैरिटी भी है, and you have a kind of hyper realistic instructive output style. And let's see हमारे पास कैसी इमेज आती है। लें जनाब, अब आप चेक करें कि हमारे पास एक ऐसा बंदा आ गया which is having a kind of, you know, online classes and all those things. और आप इसको सेव भी कर सकते हैं। ये तो होगी इमेज की बात, आप इसके अंदर और भी खेल सकते हैं। आप इसको कह सकते हैं ऑल्सो, देखें अब मैं कहूँगा great image but please add a classroom look in the image as well, क्योंकि मैंने पहले प्रॉम्प्ट बोला था कि मुझे पोर्ट्रेट चाहिए, अब मैं इसको ऐसे लिखता हूँ।
Okay, so जनाबे वाला ये मुझे इस तरीके से लें तो हमारे पास एक इमेज बन गई है which is showing me something, जो, uh, लाइव क्लास का व्यू भी आ रहा है, कोडिंग भी लिखी हुई आ रही है, and there are lot of things inside that image. अब आप देख सकते हैं कि कॉन्टेक्स्ट को हम इंप्रूव कर रहे हैं और अपने पास चीज़ों को इंप्रूव करके लेके आ रहे हैं। आपने कभी ऐसा नहीं करना कि एक ही प्रॉम्प्ट लिखा है उसको रिफाइन किए बगैर आप कहते हैं कि सब कुछ ओके है। नहीं, you have to provide some kind of context inside. ये तो होगी इमेज की एग्जाम्पल। इमेज के अलावा हम क्या कर सकते हैं, अब उसकी मैं आपको ब्यूटी दिखाता हूँ। Give me one second because I have to switch to my previous, uh, Google Chrome window because वहाँ पे मेरे पास एरर आई थी। And now I can show you कि हमारे पास यहाँ पे मैं अगर एक्सप्लोर करके यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ क्लाउड इंस्टेंस, यहाँ पे अगर मैं हंड्रेड के वाला क्लाउड इंस्टेंस यूज़ करता हूँ। बाय द वे आप एक और प्लेक्स परप्लेक्सिटी लैब्स को भी यूज़ कर सकते हैं। परप्लेक्सिटी लैब्स ये ऐसा है जिसके अंदर आप लेमा टू मॉडल को भी यूज़ कर सकते हैं, you can compare different kind of models. ठीक है, तो यहाँ से आप अपना मॉडल चूज़ करेंगे, यहाँ से लेमा भी है, लावा भी है, मिक्सट्रल भी है, there are many, uh, large language models out there. आप कोई भी इसमें से चूज़ कर सकते हैं and then you can utilize those large language model for your prompting. ठीक है, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं ऐसे पूछता हूँ आई वॉन्ट टू, अब जो बोले वही कुंडा खोले वो वाला हिसाब हम करने वाले हैं। परप्लेक्सिटी से मैं यहाँ पे पूछता हूँ please show me a nice prompt for creating a web app using Streamlit where a person uploads a data set and that app will create multiple plots using Streamlit. ठीक है, तो मैंने ये सिंपल सी एग्जांपल दी है कि मुझे एक ऐसी ऐप का प्रॉम्प्ट दो। मैंने ये नहीं पूछा कि कोड दो, मैंने पूछा है कि प्रॉम्प्ट दो। उसने मुझे ये प्रॉम्प्ट दे दिया और मैं क्या करूँगा, इसको देखूँगा। अब प्रॉम्प्ट कैसे लिखा जाता है। Build a data exploration web app using Streamlit. The goal of this app is to allow users to upload a CSV or Excel dataset and then interactively explore the data through various plots and visualization. Visualization. And यहाँ पे की functionalities उसकी बता दी। And this is how you can actually create your prompt. ठीक है, जो बोले वही कुंडा खोले, मतलब हमने इसी से प्रॉम्प्ट बनवाया और यहाँ से इसको कॉपी किया। Now use this prompt, prompt and show me the code in Python to create the app. Boom, ठीक है, जो बोले वही कुंडा खोले। ये एक ऐसी एग्जांपल है which can give you a lot of leverage of creating something in hand. Look, ठीक है, and now this prompt may have some kind of difficulties कि हम किस तरीके से इस प्रॉम्प्ट को यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। अगर आप इस ऐप को एक सॉफ्टवेयर के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं, you can do that as well. बहरहाल मैं इस कॉपी, इस कोड को कॉपी करता हूँ and then I can show you कि ये किस तरीके से काम कर सकता है। ये मेरे पास जनाबे वाला, अ, हमारी नोटबुक्स आ गई हैं। मैं यहाँ पे एक फोल्डर बनाता हूँ और इसको नाम देता हूँ तेरह underscore Streamlit because that's the next topic. और इस स्ट्रीमलिट के अंदर मैं एक ऐप बनाता हूँ, for example app dot py के नाम से, ठीक है। ये मैंने ऐप का कोड सारे का सारा यहाँ पे पेस्ट कर दिया, सही हो गया। ये हमारे पास जनाब ऐप का कोड हो गया, राइट, एवरीथिंग इज़ हियर। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से टर्मिनल को ओपन करूँगा और इस टर्मिनल के अंदर I will Mamba environment list, क्योंकि मैं माम्बा यूज़ कर रहा हूँ, and hopefully I have a Streamlit environment which is not actually here. तो मैं यहाँ पे एक क्रिएट करूँगा Mamba environment, Mamba create environment minus n Streamlit underscore E N V. तो मैं स्ट्रीमलिट का एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा हूँ and now I am gonna install Streamlit today just to show you कि किस तरीके से हमारे पास, अ, जो है वो इस कोड को हम यूटिलाइज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाना चाहते, you can use the same code और आप इस पूरे प्रोसेस को कह सकते हैं show me a Jupyter notebook for the same functionality. So आप इस तरीके से जुपिटर नोटबुक का पूरे के पूरा फंक्शंस बना के उसको यूटिलाइज भी कर सकते हैं। So this is totally up to you कि आप किस तरीके से किसी चीज़ को यूज़ करते हैं, ठीक है। और आपको मल्टीपल बटन्स और बाकी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। सो मैं आपको बता देता हूँ कि 10 मिनट लगेंगे आपको एक ऐप बनाने में, and then you can create an app. So अभी मैं क्या कर रहा हूँ, अब दोबारा हम जाते हैं वापस अपने जुपिटर नोटबुक के ऊपर या यहाँ पे कोड के ऊपर। यहाँ पे जो इन्वायरमेंट नहीं था लिखना, मैंने गलती की। So Mamba activate Streamlit underscore E N V, इसको एक्टिवेट कर लिया and now I am going to install something here. Control L, यहाँ पे मैं इंस्टॉल करता हूँ Mamba install Python minus N minus S Y. तो यहाँ पे पहले तो मैं python इंस्टॉल करूँगा एंड then स्ट्रीमलिट इंस्टॉल करूँगा।
It will take some time, लेकिन आपको आज ऐप बना के मैं दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम वेब ऐप बना सकते हैं यूजिंग स्ट्रीमलिट। मैंने अभी किसी को नहीं समझाया कि स्ट्रीमलिट क्या होती है और किस तरीके से यूज़ होती है, so don't worry about that. आप कोंडा से भी ये इन्वायरमेंट बना सकते हैं। मैं माम्बा से क्यों बना रहा हूँ, because that is little bit efficient than normal, uh, Conda environment. और ऑब्वियसली इसको डाउनलोड करने में और बाकी काम करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। एंड पंद्रह एम बी का डेटा यहाँ से डाउनलोड हो रहा है now, and it's installing Python inside this specific environment. It will take some time, but on the other side, uh, this will help us to create an app. Let's see. हमारे पास जो लाइब्रेरीज चाहिए ये तीन चाहिए इस ऐप के लिए। So I will just create these three libraries. यहाँ पर मैं लिखता हूँ pip install streamlit pandas numpy matplotlib seaborn. So ये मैं सारी की सारी यहाँ पे इंस्टॉल कर रहा हूँ इसी इन्वायरमेंट के अंदर। सो अगर आप में से किसी को कोंडा इन्वायरमेंट्स का या इन्वायरमेंट्स का नहीं पता, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि please go ahead and revise the lectures जिन जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है छः माह के कोर्स का, वहाँ से आप इन इस इंफॉर्मेशन को ग्रैब कर सकते हैं। देन यू कैन लर्न कि किस तरीके से आप सेकंड्स के अंदर, अ, अपना इन्वायरमेंट बना के और उसको एक्टिवेट करके अपना काम कर सकते हैं। It's taking some little bit of time I would say. So जितनी देर तक ये काम हो रहा है we can actually look into our code. अब यहाँ पे चेक करें, ये हमारे पास ऐप बनी है, ठीक है, और इसको हम गौर से देख सकते हैं कि कौन-कौन से फंक्शन है इसके अंदर। ये ऐप क्या करेगी, डेटा को रीड करेगी and then will write the head command, describe करेगी फंक्शन उसका, और यहाँ पे मल्टी सेलेक्ट करके प्लॉटिंग करेगी, ठीक है, प्लॉट टाइप बनाएगी and then we can see the plot. और आप यहाँ पे प्लॉट के कोड्स वगैरह जनरेट कर सकते हैं। अब मैं इसी को कॉपी करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे लिखता हूँ complete the code by adding plotting information and codes about plotting, give me the complete code. ये गलत हो गया थोड़ा सा काम, यहाँ पे हमने करना था ये, हम्म, कॉपी, यहाँ पे paste for Streamlit app. So अब हमारे पास कंप्लीट कोड आएगा था, पहले हमारे पास कंप्लीट कोड नहीं था। जब आप कहेंगे कि हमें complete code they, then it will provide you complete code, ठीक है। और यहाँ पे स्कैटर प्लॉट टाइप वगैरह बाकी चीज़ें जो हैं यहाँ पे बनती जा रही हैं। और मेरे पास अभी इंस्टॉल हो रही हैं चीज़ें, it will take some time but I will show you कि किस तरीके से आप इन चीज़ों को बना सकते हैं।
अब ये मैंने कोड ले लिया, इस कोड से मुझे समझ आ रही है कि कुछ भी हो सकता है and I can do a lot of other things with the same code. अब जेमिनाई पे चलते हैं। ये जेमिनाई बिल्कुल न्यू चीज़ है और इससे हम पूछते हैं कोड। फॉर एग्जांपल मैं इसे कहता हूँ, uh, give me a code to create an a Python app using Streamlit. Streamlit एक लाइब्रेरी है by the way, where someone can upload the data and the data is, is processed for EDA analysis, at least 12 steps EDA, and then plot the basic plots for the whole data set. Add Titanic data as an example from sns.load data set. Give me the complete code. I want to publish this app as my portfolio on GitHub and Streamlit server. ठीक है, ये मैंने एक पूरा प्रॉम्प्ट यहाँ पे क्राफ्ट किया और जेमिनाई से पूछ रहा हूँ कि जेमिनाई साहब तुसी किदां दा काम करते हो, लेट्स सी दैट। और जेमिनाई की एक और खासियत है, आप इसको भी अपग्रेड कर सकते हैं and it provide you a lot of things in only few bucks, few पैसों के अंदर। बट स्टिल अगर आप इस पर ज़्यादा पैसे खर्चेंगे then it will provide you good code, अगर कम पैसे खर्चेंगे then it will provide you different kind of code. Okay, until unless is providing me the code I can test कि कौन सा कोड बेहतर तरीके से काम कर रहा है। मैं यहाँ से ये वाला कोड जो मैंने लिया है फाइनल, मैं इसको कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे अपने कोड पे आ जाता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ जो मेरे पास पहले था, यहाँ पे उस कोड को पेस्ट करता हूँ। पेस्ट कर दिया। अब स्ट्रीमलिट मैंने ऐड कर लिया है, ऐप डॉट पाई मेरे पास एक ऐप है और यहाँ पे ये सारी लाइब्रेरीज चाहिए विच आई ऑलरेडी हैव। मैं अपना टर्मिनल ऑन करूँगा। टर्मिनल ऑन करने के बाद इस टर्मिनल के अंदर स्ट्रीमलिट का एनवायरनमेंट एक्टिवेट करूँगा और यहाँ पे लिखूँगा स्ट्रीमलिट रन, लेट्स सी, यहाँ पे जाऊँगा सी डी और ये है जनाबे वाला फोल्डर नंबर 13। पहले मैं चेंज डायरेक्टरी करूँगा। अब मैं यहाँ पे लिखूँगा Streamlit run app dot py and then it will actually open the app, it will run the app, take some time and run the app.
Let's see अगर हमारे पास ऐप ओपन होती है कि नहीं होती। Hopefully it will take some time, but later on it will run the app. Meanwhile हम जेमिनाई से भी ये कोड देख सकते हैं। जेमिनाई ने भी बड़ा आला किस्म का कोड हमें दिया है और यहाँ पे आ, हमारे पास काफ़ी डिटेल्ड कोड आ गया। जेमिनाई क्योंकि न्यू मॉडल है, you can actually see that as well. और यहाँ पे ड्राफ्ट टू भी है, ड्राफ्ट थ्री भी है, and you can regenerate the draft. तो जेमिनाई के अंदर इस वक्त बहुत ही हैवी किस्म की कंप्यूटेशन इन्होंने रिसेंटली ऐड की है। सो मैं यहाँ पे इसको भी कॉपी कर लेता हूँ जस्ट फॉर द टेस्टिंग। और यहाँ पे इसने मेरे से पूछा है जी how welcome to the Streamlit, और इसने कहा अपना ईमेल दे, मैंने ईमेल दे दिया। अब ये मेरी ऐप को रन करेंगे। I don't know first time ये इतना टाइम क्यों ले रही है, but it shouldn't be like that. और ये जनाब यहाँ पे मेरे पास ऐप जो है ऑटोमेटिकली बन गई है। मैंने कोई कोडिंग नहीं की, सिर्फ प्रॉम्प्ट लिखा है। प्रॉम्प्ट लिखने के बाद ये मेरे पास ऐप आ गई है। और ऑब्वियसली ऐप के अंदर काफ़ी गलतियाँ हैं, how to fix that, how to do that, I have a lot of things going wrong here. लेकिन मसला भला क्या है? मसला यह है कि ये हमने पोई डॉट कॉम से चीज़ ली थी। मैं आपको सिखाने वाला हूँ Streamlit, don't worry about that. सिर्फ ये देखें कि ये एक ऐप बन के आपके सामने आई है which is having a lot of errors at the moment. मैं क्या करता हूँ, कोड पे वापस जाता हूँ, यहाँ से कंट्रोल सी करके इसको स्टॉप करता हूँ और यहाँ पे मैं जेमिनाई का कोड जो है उसे पेस्ट करता हूँ। ये मैंने जेमिनाई का कोड पेस्ट कर दिया और इस कोड के अंदर हमें साइकिट लर्न भी चाहिए और हमें साइकिट लर्न की लाइब्रेरी भी चाहिए, which I have never didn't install. तो मैं यहाँ पे साइकिट डैश लर्न को भी इंस्टॉल कर लेता हूँ। So meanwhile it is being installed. यहाँ पे मैं आपको जेमिनाई के कुछ फ़ायदे बता देता हूँ। जेमिनाई के अंदर आप यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिखेंगे, ठीक है, आप प्रॉम्प्ट को मॉडिफाई कर सकते हैं by using shorter, longer, simpler, more casual and more professional answer. You can share that, you can give a good response, bad response, you can copy it from here. और आप यहाँ पे इमेज भी अपलोड कर सकते हैं, आप इसके साथ बात भी कर सकते हैं, यहाँ से बोल के आप बात कर सकते हैं। For example let me try, अगर ये काम करती है। Hi Gemini, could you help me to, अच्छा मेरी अंग्रेजी नहीं ठीक है ना, मतलब I want to create an app which actually, uh, takes the data from a user and then outputs a lot of plot which can be further used into a publication or a manuscript later on. Also provide the code using Python and Streamlit workflow. This code should be enough to generate publication ready plots and also to generate a final report. Make this app code Literally few lines और low code mode and then give me the complete code. Please fix all the errors before giving it to me. If you don't do it, then I'm not gonna use this. लें जनाब, ये आपने देखा कि मैंने अभी माइक ऑन करके यहाँ पे जो कुछ भी बोलना था मैंने बोला। मैं माइक को ऑफ कर देता हूँ because of the privacy permissions, ठीक है। और यहाँ पे जैसे मैं इसको रन करूँगा, now you will see the power of prompt engineering. आपको सिर्फ बोल के सारा कोड मिल रहा है, यानी कि वो लोग जो डायरेक्टली मेरे से सवाल करते हैं कि बाबा जी यह दस दो, हमारे भाई ये बता दें, फलां चीज़ बता दें, भाई चैट जी पी टी यूज़ करो, जेमिनाई यूज़ करो, टोटली फ्री है फ़िलहाल के लिए। एंड, uh, इसकी पावर बहुत ही कमाल है, ख़ास तौर पे ये चैट की जो वॉइस चैट है। सो यू जस्ट एक्चुअली सॉ कि हम किस तरीके से प्रॉम्प्ट को जनरेट कर सकते हैं। बाय द वे, अब मैं चलता हूँ दूसरी साइड पे जहाँ पे हम ऐप को दोबारा से रन करते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे ये स्टोर किया सारी चीज़ें। यहाँ पे एरर आ रही है अभी, आई विल एक्चुअली सी कि हमारे पास कौन सी एरर आ रही है। और ये जो एरर यहाँ पे आई थी, we can actually provide the error to our Gemini thing. लेकिन मैं क्या करता हूँ, अब जेमिनाई से जो अब मैंने कोड प्रोड्यूस करवाया, मैं इसको कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद अपने यहाँ पे उसी ऐप के अंदर मैं पेस्ट करके कंट्रोल एस दबा देता हूँ और इसको रन करते हैं दोबारा से स्ट्रीमलिट को। अब चेक करें, अभी भी मेरे पास एरर आ रही है। तो हम क्या करेंगे, ये एरर को कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद जेमिनाई को कहेंगे कि क्या की है, and Gemini will actually excuse. देखा, माफिया मंगन ते आ गया। सो यू कैन सी कि now you will have a nice prompt और आपको एरर फ्री कोड मिलेगा। मैं इसको कॉपी करता हूँ। अब मैं जाके अपने कोड को दोबारा से पेस्ट करके अपडेट करता हूँ। जैसे मैंने अपडेट किया, यहाँ पे ऐप पे जाते हैं, इसको क्लोज करके ऑलवेज रीरन पे क्लिक करते हैं, still having this code error. तो मैं दोबारा से यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे दोबारा से चेक करते हैं कि क्या एरर है। चेक करें, still making the code, still making the code, and now I think it's done. मैं इसे कॉपी करता हूँ, दोबारा से अपनी ऐप में जाके इसे पेस्ट करता हूँ एंड इसको हम रिफ़्रेश करते हैं, स्टिल हैविंग एन एरर। तो हम क्या करेंगे, ये एरर दोबारा उठा के इसको जेमिनाई को दे देंगे। आपने एक चीज़ गौर की है यहाँ पे, एक चीज़ जो आपने गौर की होगी वो ये है कि जेमिनाई का कोड हमारे पास ठीक नहीं आता। समझ आई बात की, जो चीज़ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। आपके पास ऐप बनी नहीं है, परप्लेक्सिटी ने आपको ऐप बना के दे दी थी, ठीक है। और यही काम अगर आप करें किसी और, अ, LLM के साथ, it will work in a better way, ठीक है। सो मैं क्या करूँगा, अभी वही प्रॉम्प्ट उठाऊँगा जो मैंने इसे दिया था, because it didn't work up to my expectations. मैं क्या करता हूँ, इस पूरे प्रॉम्प्ट को यहाँ से कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं जाता हूँ यहाँ पे, मॉडल सेलेक्ट करता हूँ जनाबे वाला, मैं लेमा 2 ये वाला, और इस पर ये ऐड करता हूँ। यहाँ से कोड देखते हैं हमें कैसा आता है, and then based on that we will copy this code और हम देखेंगे कि कौन सा कोड बेस्ट काम कर रहा है। मैं इसे कॉपी करता हूँ, अपनी ऐप में जाके पेस्ट किया, control A V control S, always rerun, check करें, कम अज़ कम हमारे पास ऐप बनने लग गई। सो इसका मतलब है Gemini is not really good in coding for now. Perplexity के अंदर लेमा 2 मॉडल हमने यूज़ किया which gave us this app, ठीक है। और इसको कोई भी डेटा पाथ नहीं मिल रहा यहाँ पे। सो वी कैन से कि यहाँ पे use example data from S N S dot load data set and Titanic, मैं ऐसे लिखता हूँ, and now you will see कि ये वही चीज़ ऐड करेगा। Show me the complete code. मैं कोई कोडिंग नहीं कर रहा, मैं सिर्फ और सिर्फ चीज़ें ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ से जाता हूँ, दोबारा से उसको ऐड करता हूँ, इसको रन करते हैं एंड लेट्स सी हमारे पास क्या हो रहा है। यहाँ पे ऐप चल रही है, ऐप क्या करती है हमारे साथ वो देखते हैं, and hopefully we will get something out of it.
Still it's not working क्योंकि एरर्स आ रही हैं। तो मैं क्या करूँगा, दोबारा से अपनी ऐप को यहाँ पे कोडिंग में जाके स्टॉप करूँगा because it's taking a lot of time, और इसको मैं दोबारा से रन करूँगा just to remove the cash. And यहाँ पे आप देख सकते हैं कि now it will run something क्योंकि ये डेटा लोड कर रही है and it will work in few minutes. अब चलते हैं जी क्लाउड एंथ्रोपिक की तरफ, which we, we can use from here. ठीक है, मैं यहाँ पे वही जो प्रॉम्प्ट है उसे पेस्ट करता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी पड़ा था, सेम प्रॉम्प्ट पेस्ट किया और यहाँ पे मैंने इसको रन किया। अब ये मुझे क्लाउड एंथ्रोपिक जो है बेसिकली पोई डॉट कॉम से क्लाउड इंस्टेंस को मैं यूज़ कर रहा हूँ and now you can see कि मेरे पास ये पूरे का पूरा कोड मौजूद है, but still I have to add few things. Add S N S dot load data set Titanic as an example data. Also add this button inside the app. ले जनाब, अब आपको मैं तीनों चारों का फ़र्क बता रहा हूँ ताकि आपको नज़र आए कि कैसे चल रहा है। और दूसरी ऐप अभी तक चल रही है which means there is something wrong with the code, तो मैं उस ऐप को भी स्टॉप करके डिलीट कर रहा हूँ। And now we will see कि हमें सबसे बेस्ट रिजल्ट कौन सी चीज़ दे रही है। ये आपने देखा, हमने यहाँ पे इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद मैं इस कोड पे आ गया, पेस्ट, एंड यहाँ पे ऐप डॉट पाई को दोबारा से हमने रन किया and hopefully it will work at this time. अगर ये अभी भी नहीं काम करती then there is something wrong. Still running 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 running. So मैं यहाँ से परप्लेक्सिटी लैब को भी कैंसिल करता हूँ, जेमिनाई पे मेरा यकीन अभी तक नहीं बना, इसको भी कैंसिल करता हूँ। अ, हमने गिट को पायलट भी नहीं चलती, अ, जो बिंग चैट ai था वो भी नहीं चलता, प्लॉट जनरेटर, प्लॉट जनरेटर, और ये हमारे पास एक ऐप बनी है। And, uh, as depreciated, please use one of the Streamlit S T cache data और S T cache resources. ये हमें एरर पता चल गई है, we can actually do it by ourselves. ये वाला S T dot cache underscore data और S T dot cache underscore resources use कर लें, वो कहते हैं। वो कहते हैं कि जी हमारे पास मॉड्यूल के अंदर ये है ही नहीं है, तो मैं उसको डेटा के अंदर चेंज कर देता हूँ।
सो अब हमारे पास यहाँ पे कोई डेटा मिसिंग है। सो एटलीस्ट ऐप चल रही है, but still there are few errors out there. So हम उन एरर्स को यहाँ पे ऐड करते जाएंगे और ये हमें प्रॉम्प्टिंग के थ्रू सारी की सारी चीज़ें देते जाएंगे, ठीक है। Show me the complete code. Let's see कि हमारे पास अब कुछ बनता है या नहीं बनता। लें जनाब, कुछ तो हुआ है, कुछ तो हुआ है। And underscore data underscore data. अब हमारे पास फिर से एरर आ गई कि एक्स नहीं है, वाई नहीं है, फलां नहीं है, फलां नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। So you can see at least कि हमारे पास किस तरीके से चीज़ें जो है काम करती हैं। अब चलते हैं मेरे फेवरेट वाले पे और वहाँ पे जाके हम एक ऐप बनाने की कोशिश करते हैं विच इज़ चैट जीपीटी। मैं सेम इसी प्रॉम्प्ट को कॉपी करता हूँ। प्रॉम्प्ट को कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे चैट जीपीटी की विंडो आपके सामने लेके आता हूँ जो मैंने पहले भी ओपन की थी, और आपने देखा है कि हमें अच्छा खासा टाइम लग रहा है इन चीज़ों पे, इट टेक्स टाइम, ठीक है। अब मैं यहाँ पे वही प्रॉम्प्ट लिखता हूँ, show me complete code, use S N S dot load data set Titanic, Titanic as, as an example data. आप देखिएगा कि चैट जीपीटी कोड के अंदर कमाल है और मेरा बिलीव इसी वजह से इसके ऊपर है, because now you can see कि beauty of prompt engineering and coding हमारे पास कितनी है। आप सोच रहे होंगे कि ये तो बाबा जी को भी नहीं बन रही है, मतलब पढ़ाने वाले को नहीं बन रही तो साढ़े को कितों बननी है। भाई कोडिंग के लिए आपको पेशेंस चाहिए होता है, अगर आपके पास पेशेंस नहीं है believe me you can't do anything. और ये प्रॉम्प्टिंग के थ्रू हम ऐप बना रहे हैं, यू विल सी कि चैट जीपीटी फोर प्लस का क्या फ़ायदा है। That is why I always use this plus subscription. मैंने पहले भी बताया कि अगर आप ये परचेज़ करना चाहते हैं you can write down at info at codanics dot com and we can provide you this subscription. और आप देखेंगे कि सिर्फ प्रॉम्प्ट यूज़ कर रहा हूँ और चैट जीपीटी फोर इस वक्त सबसे बेस्ट है, giving you the comprehensive code and instruction भी दे रहा है आपको कि क्या क्या करना है एंड ऐप डॉट पाई को कैसे चलाना है। And now you can see the magic इंशाल्लाह। लेट मी सी, मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं इसको रन करता हूँ और बिलीव मी, आप सोच रहे होंगे क्या कितों काम करना है। हा हा हा, ये मैंने पहला रन किया है एंड here you go, ये रही जी आपकी ऐप। कुछ नहीं मैंने किया, मैंने प्रॉम्प्ट दिया है, the code was very refined, everything was very refined and now you can see कि आप कुछ भी जनरेट कर सकते हैं। डेट टी एस वी की, सी एस वी की फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, प्लॉट डाउनलोड कर सकते हैं, आप यहाँ से प्लॉट की टाइप चेंज कर सकते हैं। देखें कितना आला किस्म का ऐप इंटरफेस आपके सामने मौजूद है। That is the beauty of ChatGPT 4। और सब्सक्रिप्शन इसी वजह से दुखती नहीं है। समझ आई बात की? अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसी ऐप के अंदर मल्टीपल चेंजेस भी कर सकता हूँ, मल्टीपल चेंजेस। और उसको करने के लिए आप कुछ भी प्रॉम्प्ट के अंदर लिखेंगे, it will provide you a different kind of prompt. अब मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ कि कैसे मैंने चैट जीपीटी को यूज़ किया and how I created this nice app in 5 seconds. तो ये 5 सेकेंड ही लगे ना हमें। एरर आते हैं क्योंकि कोड सही तरीके से रिफाइंड नहीं होता। यहाँ पे कोड है, अब मैं यहाँ पे कहता हूँ add few buttons on the left side to choose columns and then to choose plot type। ठीक है, ये हो गया। Add few lines to show the basic EDA analysis using functions of pandas and also plots. फिर मैं कहता हूँ इसको add few more examples of example data set from sns.load data sets. ठीक है, and then add, बल्कि चलें इतना ही ऐड करते हैं। सो अब आप देखिएगा यहाँ पे आपको ये बताएगा चैट जीपीटी कि किस तरीके से मैं काम कर रहा हूँ और कौन सा अपडेटेड कोड है। और आपके पास जब अपडेटेड कोड आएगा वो फंक्शन भी बना रहा है खुद ही से। I am not gonna, uh, use any kind of coding skills at this point क्योंकि मैं प्रॉम्प्टिंग स्किल्स को यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, और आप देख सकते हैं कि अगर किसी बंदे को प्रॉम्प्ट लिखने का पता है, you can actually use the power of prompt engineering to do any kind of app. और एरर्स इस वजह से होते हैं क्योंकि वो उनके पास डेटा नहीं मौजूद। चैट जीपीटी का जो बेसिकली फोकस है वो गिटहब के कोड्स के ऊपर से है, क्योंकि गिटहब माइक्रोसॉफ्ट की और चैट जीपीटी या ओपन ai की माइक्रोसॉफ्ट के साथ कोलैबोरेशन है। दैट इज़ द रीज़न कि ये आपको एक अच्छा कोड प्रोवाइड करते हैं as compare to the other apps. ठीक है, मैं अब इस कोड को कॉपी करता हूँ, कोड को पेस्ट करता हूँ, सेव करता हूँ and then we can see the change in our app. देखिएगा, मैं अभी आपको ऐप दिखाता हूँ।
कोई एरर नहीं है। क्या रिफाइंड ऐप आपके सामने आई है? लुक, यहाँ से टाइटैनिक का डेटा है, इसको आयरस के डेटा को सिलेक्ट कर लो, ठीक है, टिप्स के डेटा को सिलेक्ट कर लो, फ्लाइट्स के डेटा को सिलेक्ट कर लो, और फिर आप नीचे से कॉलम भी सिलेक्ट कर सकते हो। टाइटैनिक का डेटा सिलेक्ट किया, मैं चाहता हूँ पी क्लास का कॉलम, ये लें, ये लें, ये लें, ठीक है। So you can do whatever you want to do. फिर यही नहीं, आप एक्स एक्सिस पे क्या रखना चाहते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, वाई एक्सिस पे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। So you can do whatever you want to do. Count plot की बजाय बॉक्स प्लॉट चाहिए वो बना लें, हिस्टोग्राम चाहिए वो बना लें, and you can do also the scatter plot. अगर आप यहाँ से एज एंड फेयर का स्कैटर प्लॉट बनाना चाहते हैं यू कैन डू दैट, और आप रॉ डेटा देखना चाहते हैं तो here you go, the raw data is here. समझ आई बात की? So this is the power of ChatGPT. Show basic E D A, लें जनाब बेसिक ई डी ए आपके पास आ गया, which is a kind of describe function only. So I mean that's the power of prompt engineering. और prompt engineering अगर आप बहुत अच्छे तरीके से रिफाइन वे में चल लेके चलें और आपको पता हो कि कौन सा मॉडल बेस्ट परफॉर्म करता है कोडिंग के लिए, आपको पता हो कौन सा मॉडल बहुत वर्स्ट परफॉर्म करता है कोडिंग के लिए, आपको पता हो कौन सा मॉडल टेक्स्ट के लिए अच्छा परफॉर्म करता है, then you can actually जज between, you can work between the lines I would say. और आपको पता होता है कि यार ये मॉडल ठीक नहीं है कोडिंग के लिए, I don't want use that, I want I want to use ChatGPT 4 क्योंकि इसकी कोडिंग स्किल्स अच्छी हैं। जेमिनाई टेक्स्ट के लिए अच्छा है, real life data, real time data आपको दे रहा है। पोई डॉट कॉम पे मल्टीपल किस्म के एल्गोरिथम्स मौजूद हैं। क्लाउड एंथ्रोपिक के ऊपर टोकन ज़्यादा मिलते हैं। बाईस डॉलर की सब्सक्रिप्शन अगर मैं महीने की ले रहा हूँ या आप हमसे परचेज़ करते हैं दो हज़ार पर मंथ पे ChatGPT plus shared account, तो आप किस तरीके से उनको यूज़ कर सकते हैं। और ये सारा कुछ बेसिकली एट द एंड आपकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करना है। अब आप खुद सोचें कि आप अगर दस सेकंड या एक मिनट के अंदर एक ऐप डेवलप कर सकते हैं, चलें उसको रिफाइन करने के लिए चौबीस घंटे लग रहे हैं, उसको भी छोड़ें, एक प्रॉपर ऐप डिफाइन करने के लिए using prompt engineering it takes around one month. और वो ऐप अगर आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करते हैं, ये तो ऐप बनाई है, just imagine about a software, चुटकियों का काम है। Just imagine about a big idea जो आप करना चाहते हैं, prompt engineering उसको आसान और बहुत एफिशिएंट बना सकती है। Now the ball is in your court. आपने क्या करना है, एटलीस्ट दस से पंद्रह एग्जाम्पल्स prompt engineering की बनानी है और उसमें से कोई पांच चूज़ करनी है और उन पांच में से भी एक प्रोजेक्ट को चूज़ करना है and go for that project. वो ऐप हो सकती है, वो वेबसाइट हो सकती है, एच टी एम एल की, जावा, सी एस एस उसके अंदर यूज़ करके, it could be anything. So this is now up to you कि आप prompt engineering को कैसे यूज़ करते हैं। Again, if you want to purchase that, uh, ChatGPT plus account, you can send us an email at info at codanics dot com और उस पर आप ईमेल करके हम, आप हमसे परचेज कर सकते हैं चैट जी पी टी प्लस की subscription. We bought this for our students क्योंकि आप बाईस डॉलर नहीं देना चाहते तो आप दो हज़ार अठारह सौ में हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। We can provide you the log in details. अपना ख्याल रखें और इसी के साथ इस लेक्चर को फिनिश करते हैं। लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें।
और आज prompt engineering को हमने एक क्रैश कोर्स के अंदर सीखा, उसके लिए ये एक सेलिब्रेशन आपके लिए तो बनती है। ये भी ai है। टेक केयर एंड नहीं आ रहे बलून्स, बलून्स क्यों नहीं आ रहे? आ गए। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।